हेलो नमस्कार, कैसा है मेरा यूट्यूब परिवार? आज के वीडियो देखने के बाद आपको आपके लोन के लिए किसी भी एडवोकेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप खुद से अपने लोन के बारे में इतना तो ज़रूर जान जाओगे कि कभी भी अगर कोई भी बैंक, एनबीएफसी कंपनी वाले आपके प्रॉपर्टी को जबरन कब्जा करने आए, पर्सनल लोन हो, क्रेडिट कार्ड हो, गोल्ड लोन हो, कार लोन हो या किसी भी तरह का सिक्योर अनसिक्योर लोन हो, आपको आपके लोन के बारे में हर एक चीज़ पता रहेगी। देखिए, बहुत बारी क्या होता है कि लोगों के साथ हैरेसमेंट और परेशानी भी इस कारण से हो रही है क्योंकि उनको लोन के बारे में प्रॉपर जानकारी नहीं होती है। वो अपने लोन को डिवाइड करना नहीं जानते, एक ही बैंक से अलग अलग लोन ले लेते हैं और ऐसी बहुत सारी छोटी छोटी गलतियाँ हैं जो एक व्यक्ति कर लेता है, जिसके कारण बैंक एनबीएफसी कंपनी को मौका मिल जाता है अपने कस्टमर को परेशान करने के लिए। इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो के बाद कोई भी बैंक एनबीएफसी कंपनी कभी भी अपने कस्टमर को परेशान नहीं कर सकता। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि लोन कितने तरह के होते हैं और किस बैंक से कितना लोन लेना चाहिए, ये भी समझिए। देखिए, अगर बेसिकली आप लोन को डिवाइड करते हो तो लोन सिर्फ दो तरह के दिखते हैं। पहला लोन वो जो पर्सनल लोन है, जो आमतौर पे जानता है, जिसको अनसिक्योर लोन के साथ भी जोड़ा जाता है। दूसरा लोन आप होम लोन समझिए, जो कि एक सिक्योर लोन है। तो मतलब समझ में आया, एक सिक्योर होता है, एक अनसिक्योर होता है। सिक्योर को किस तरह सिक्योर बनाया जाता है, अनसिक्योर को किस तरह अनसिक्योर रखा जाता है। और कुछ लोन ऐसे भी होते हैं जो एक्सट्रीम सिक्योर होते हैं और कुछ लोन ऐसे भी होते हैं जो अनसिक्योर हो के भी सिक्योरिटी की कैटेगरी में आता है। पर ये सारे लोन के बारे में बहुत लोगों को पता ही नहीं है। और मुझे लगता है कि कोई भी बैंक एनबीएफसी कंपनी जब लोन प्रोवाइड कर रहा होता है, वो हर बात पूछता है, पर कस्टमर को कभी ये नहीं बताता कि अगर आप लोन का रीपेमेंट नहीं करोगे तो हम आपके साथ क्या-क्या कर सकते हैं। परेशान मत होइए, हम आपको बताएंगे, हर एक डिटेल बताएंगे। तो सबसे पहले हम लोग सिक्योर लोन के बारे में बात करते हैं। देखिए, सिक्योर लोन में क्या होता है, सिक्योर लोन को आज तक सिर्फ दो ही तरह से लोग समझते हैं। एक ऐसा लोन जिसको लेने के लिए हम अपनी संपत्ति को गिरवी रखते हैं, बस यही है। पर इसमें भी दो तरह की चीज़ होते हैं। सिक्योर लोन को भी दो तरह से बांटा जाता है। देखिए, पहला सिक्योर लोन वो होता है जहां पे कब्जा आपके पास होता है। अलग बात है प्रॉपर्टी के पेपर बैंक के पास है, पर कब्जा आपके पास है। और दूसरे केस में क्या होता है कि कब्जा आपके पास है ही नहीं, तो एक एक्सट्रीम सिक्योर लोन होता है। अगर आप इसका रीपेमेंट नहीं कर पाते हो तो बैंक आपसे पूछने भी नहीं जाएगा, जाके प्रॉपर्टी को लिक्विडेट कर देगा। आप कस्टमर के लिए बहुत परेशानी वाली बात है, तो सर ये कैसे हो जाता है? बहुत ही साधारण शब्द में हम समझाएंगे। देखिए, एक ज़मीन है, आपने उस ज़मीन को गिरवी रखा और लोन ले लिया। अब बैंक को अगर पैसा आप नहीं दे पा रहे हो तो बैंक को सबसे पहले पोजीशन लेना पड़ेगा, उसके बाद ही जाके नीलाम कर सकती है। साधारण शब्द में बैंक को वहाँ उस प्रॉपर्टी पे कब्जा लेना पड़ेगा। अगर मान लीजिए बैंक के पास कब्जा नहीं है उस प्रॉपर्टी का, तो उस प्रॉपर्टी को हाथ तक नहीं लगा सकता बैंक।
और दूसरे केस में गोल्ड लोन। गोल्ड लोन में क्या होता है कि जब आप गोल्ड लोन लेने जाते हो तो गोल्ड रख के लेते हो। मान लीजिए आपके पास एक लाख का गोल्ड है तो सत्तर हज़ार रुपये आपको मिलेंगे। मतलब बैंक ने ऑलरेडी गोल्ड लोन पे सिक्योरिटी रखी है और पोजीशन भी रखा है। अगर आप पैसा नहीं दे पाते हो तो बैंक क्या करेगा? बैंक उस गोल्ड को बेच देगा। तो कभी भी अगर फ्यूचर में आप गोल्ड लोन लेने के बारे में सोच रहे हो तो गोल्ड को बेच दीजिए। आपको ज़रूरत है, मान लीजिए दस लाख का लोन है तो दस लाख का गोल्ड होगा, बहुत अगर रश में बेचोगे तो नौ लाख रुपए मिलेंगे। जब पैसे आ जाए तो खरीद लीजिएगा। पर आप लोगों का समझ में सवाल होगा कि सर फिर तो छुड़वा भी तो सकते हैं, पर वो भी तो ब्याज ले रहा है। और समझिए, अगर आपका बिक गया तो एक बार पूरा पैसा आ गया, पर जब लोन लेते हो तो सेवेंटी परसेंट मिलता है, प्लस ब्याज भी दे रहे हो। अगर टाइम पे ब्याज नहीं जमा हो पाया तो आपके गोल्ड को भी बेच दिया जाता है। इसको बोलते हैं एक्सट्रीम, बहुत ही हाईली सिक्योर्ड लोन बोलते हैं। और दूसरे केस में होता है ज़मीन हुआ, फ्लैट हुआ, घर हुआ, जो होम लोन वगैरह होते हैं। इस केसेस में क्या होता है, इस केस में अगर आप रिपेमेंट नहीं करते तो बैंक ऑक्शन कर देता है, पर ये ऑक्शन में काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती है क्योंकि कब्जा आपके पास होता है। जब किसी भी चीज़ का कब्जा आपके पास होगा तो बैंक को सेल करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है। तो ये एक तरह से ठीक भी है और इसमें बहुत तरह से ऑब्जेक्शन भी उठाया जा सकता है। अगर प्रॉपर्टी का वैल्यू ऊपर नीचे हो रहा है तो यहाँ पे ऑब्जेक्शनेबल है। आप अपने लोन को और आपके घर को बचाने के लिए स्टे का भी इस्तेमाल कर सकते हो, पर ये गोल्ड लोन में नहीं होता। तो ये हुआ सिक्योर लोन में कि क्या क्या चीज़ होता है। अब इसमें एक्सट्रीम केस में क्या क्या चीज़ होता है इसको समझिए। अगर आपको कोई सिक्योर लोन है तो इसको बचाने के लिए अगर आपने देखा होगा इसमें नोटिस होता है तेरह दो तेरह चार फिर डीएम नोटिस। जैसे ही आपके पास तेरह चार का नोटिस आए, आपका प्रॉपर्टी अगर बीस लाख से ज़्यादा का है, लोन बीस लाख से ज़्यादा का है, तो आप डीआरटी में ऑब्जेक्शन करके स्टे ले सकते हो। पर यही चीज़ है कि जितने दिन का स्टे आप लोगे उसके लिए भी फाइन चार्जेस सारे कुछ लगते हैं और कस्टमर को ही बियर करने पड़ते हैं। और इसमें सबसे अच्छी बात क्या है कि यहाँ पे भी डिस्काउंट आपको मिलता है। अगर आप वन टाइम सेटलमेंट करते हो तो यहाँ पे ट्वेंटी से थर्टी परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिला है, जो कोई भी एक आम व्यक्ति ले सकता है। अब बात करते हैं अनसिक्योर्ड लोन के बारे में। अनसिक्योर्ड लोन को भी समझिए। अब अनसिक्योर्ड लोन को भी मैंने वीडियो के पहले ही आपको बताया था कि अनसिक्योर्ड लोन भी दो कैटेगरी में आते हैं। एक ऐसा लोन जो पूरी तरह से अनसिक्योर्ड है और दूसरे तरह में एक ऐसा लोन जो अनसिक्योर्ड हो के भी यहाँ पे कोई सिक्योरिटी नहीं है, फिर भी यहाँ पे घर बिक सकता है, आपके सामान को बेचा जा सकता है। समझिए, देखिए ये दो ही तरह से आप लोन लेते हो। जितने भी अनसिक्योर्ड लोन है एक क्रेडिट कार्ड के फॉर्म में लेते हो और ज़्यादातर लोग पर्सनल लोन के फॉर्म में लेते हैं। आप पर्सनल लोन, बिजनेस लोन सभी एक है, आप उसको समझ लीजिएगा। क्रेडिट कार्ड में क्या होता है, क्रेडिट कार्ड में ना ईसीएस लगा हुआ है, न चेक लगा हुआ है। कस्टमर अलग ही मूड में रहता है, यार कुछ तो दिया ही नहीं है, बैंक क्या बिगाड़ लेगा मेरा, समझ रहे हो? ये एटीट्यूड है आज के डेट में। और ज़्यादातर लोग क्या करते हैं कि बहुत सारे एप्लीकेशन से ले लेते हैं, बहुत सारे क्रेडिट कार्ड से पैसे लेते हैं, उनके मन में बस यही चल रहा होता है कि हमने तो अनसिक्योर्ड लोन ले रखा है, बैंक क्या बिगाड़ लेगा। देखिए इसमें क्या होता है कि जब आप कोई भी अनसिक्योर्ड लोन लेते हो और आपके मन में किसी भी पॉइंट पे ये चले कि बैंक क्या बिगाड़ लेगा, देखिए बैंकों के पास भी अधिकार होते हैं, बैंक आर्बिट्रेशन बैठा सकता है। इस पर अगर आप ऑब्जेक्शन नहीं करते हो, जब आपके पास आर्बिट्रेशन का नोटिस आता है तो अगर आप ऑब्जेक्शन नहीं करते हो तो बैंक वन साइडेड फैसला दे देगा। आर्बिट्रेशन का जो अवार्ड पास होता है, अवार्ड जैसे जजमेंट होता है ना तो आर्बिट्रेशन होता है, तो वहाँ पे अवार्ड पास होता है, अवार्ड पास कर देगा, जिसमें बाद में आपके घर का जो सामान होता है इक्विवेलेंट टू लोन अमाउंट जो भी बैंक ने निर्धारित किया उसके इक्विवेलेंट आपका सोफा हुआ, टीवी हुआ, बाइक बाइक हुआ। बस कंडीशन ये होना चाहिए कि जो बाइक कुर्क किया जाएगा उस पर कोई और लोन नहीं चल रहा है, समझ रहे हैं? तो इस चीज़ को भी बहुत ही लाइटली नहीं लिया जाता है। पर्सनल लोन में क्या होता है, आप अगर पर्सनल लोन लेते हो, अगर आप रीपेमेंट नहीं कर पा रहे हो तो बैंक बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाता, वो जाके सेक्शन 138 का या 25 ए का केस कर देता है। अब अगर आपके पास भी अगर ये दो दो चीज़ हो रहा है, सेक्शन 138 या 25 ए का, तो इसमें बहुत ज़्यादा परेशान मत होइएगा, बहुत ज़्यादा पैनिक मत कर जाइएगा, समन का इंतजार कीजिएगा। क्योंकि देखिए लोगों को नोटिस आता है। मैंने अभी आज सुबह की बात बता रहा हूँ, मेरे एक कस्टमर है, उनके साथ एक ई एम आई बाउंस हुआ है, कंपनी ने डिमांड नोटिस, ये नोटिस सारा कुछ भेज दिया। देखिए सारे फेक होते हैं। बैंक के द्वारा जारी किए गए 99.99% नोटिस फेक होते हैं। क्योंकि देखिए एक बात हमेशा समझ के रखिएगा, आप कितना भी लोन ले लो, बड़ा छोटा सिक्योर अनसिक्योर, कोई भी लीगल प्रोसीडिंग या किसी भी तरह का प्रोसीजर जब तक आपका लोन एनपीए में नहीं जाएगा। एनपीए मतलब क्या है कि आप तीन महीने तक सेफ हो, आपके तीन ईएमआई बाउंस हो गए तब जाके एनपीए में जाता है, जिसको बैंकिंग भाषा में हिस्से में वन टू कहते हैं, इसमें जीरो होता है बेसिकली, जिसको जीरो बकेट बोलते हैं, बकेट वन बकेट टू, जब जाके एनपीए चला जाता है। तो कोई भी बैंक एनबीएफसी कंपनी अगर आपको इस टाइम पे अगर बोल रहा है ना कि हम आप पे केस कर देंगे, ये कर देंगे, सारे बकवास कर रहे हैं। एक बार इसमें आपको सेक्शन 138 का 25 ए का जब आएगा नोटिस, जाके बेल ले लीजिए, उसके बाद बैंक के साथ समझौता हो जाता है, लोक अदालत से करते हैं, बैंक करते हैं। लोक अदालत हम प्रेफर इसलिए करते हैं कि लोक अदालत में कहीं ना कहीं लोगों के साथ जस्टिस हो जाता है, सिक्योरिटी रहती है कि जहां पैसा डाल रहे हो सही जगह जा रहा है। इसके अलावा बैंक किसी भी तरह से अगर आपको बोल रहा है तो परेशान मत होइए। कोई भी परेशानी हो, लीगल नोटिस है, आर्बिट्रेशन है, सिक्योर है, अनसिक्योर लोन है, बैंक परेशान कर रहा है, रिकवरी एजेंट परेशान, नहीं समझ में आता है, बिल्कुल ब्लैंक हो आप, मैसेज कीजिए, पर्सनली बात करना चाहते हैं स्क्रीन पर नंबर है, अपॉइंटमेंट ले लीजिए, बात कीजिएगा। हम आपके लोन के बारे में वही चीज़ बताएंगे जिससे सबसे कम खर्चा में आपका लोन खत्म हो, कर्ज के जाल से आप निकलो और आराम से अपने जीवन को व्यतीत करो। चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम।